आपको तो पता ही होगा कि दुनिया में लोगों को कई देरिके के एलर्जिस होती है पर आपने कभी सुना है कि सनलाइट से किसे को एलर्जिस हुई है आपको सुनकर भी अजीब लग रहागा हुआ न तो हे गाइस फिल से एक बाद स्वागते हमारे इन्फॉर्मेटिव और अजीब गरिफ वीडियो में वीडियो शुरी करने से पेले अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके रिखो और बेल नोटिफिकेंशन आल पे करना मत बूले पर पर बहले वीडियो को एंट तक देखिए और अब वीडियो अगर अच्छी लगी तो ऐसी अजीब एलर्जी के वज़े से तेली की लाइफ को जीना बहुत ही मुश्कित होते हैं अब अमिल्का के एक महिले को ऐसी अजीब एलर्जी है उसे सनलेट मतलब सूरज के केतनों से एलर्जी है मतलब क्या? ऐसा कैसे यार? कैलिफिनियों में रहने वाली इस 28 साल की महिला का नाम एंड्रा इवोनी है इस एलर्जी के वज़े से वो बाहर धूप में भी नहीं जा सकती एंड्रा एक बहुत ही अजिब स्कीन इंफेक्शन का शिकर है इस बीमारी में स्कीन संलाइट को सेह नहीं पाती इस बीमारी के वज़े से वो बालकनी में जाकर नहीं तो कुई खुली जगह पे जाकर खुली हवा भी नहीं ले सकती बीमारी के वज़े से वो उसे पूरे दिन एक कमरे में बंद रहना पड़ते है जेरो डर्मा पींग में टोसम ऐसा इस बीमारी का नाम है यह बीमारी लाखों में से किसी एक ही आदमे को होती है इस बीमारी में स्कीन बहुत ही सेंसेटी होती है और अगर यह बीमारी बढ़ गई तो कैंसर होने के भी चांसेश रहते हैं October 2020 में एंडरोग भी स्कीन कैंसर हुआ ऐसा पता चला उसके बाद उसे बहुत सरी सर्चरिस को सामने जाना गड़ा तो दोस्तों बहुत सरी ऐसे बीमारी या इलर्जिस है जो हमारे डिली लाइस की पुरी वाट लगा सकती जुने में ऐसे कई तरह के नई-नई इलर्जिस होगी अब यूभी कुछ एलिलीज का पता भी नहीं होगा तो अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक करो और सस्क्राइब करके रखो ऐसी इन्फर्मेटिव वीडियो के लिए तो मिलते हैं फिर एक बार एक नई इन्फर्मेटिव नॉलिजबल और अजीब गरी वीडियो के साथ